वंदे मातरम दोस्तों चर्चा को आगे बढ़ाते हुए आज मैं चर्चा करूँगा अगस्त महीने की 6, 15 और 24 तिथी को जिन मेरे दोस्तों का जनम हुआ है उन दोस्तों के बारे में आज मेरी चर्चा होगी जिन दोस्तों का जनम 6, 15, 24 मन्थ अगस्त इन तिथीयों को जिन का जनम हुआ है उन पर आज मैं चर्चा करूँगा दोस्तों यदि आपके पास अपनी जनम कुंदली नहीं है तो आपको चिंता करने की कोई आफशकता है नहीं मेरे कई दोस्तों के पास उन्हें अपना जनम का पूरा विवरन नहीं पता होता क्योंकि जनम कुंदली बनाने के लिए डेट ओ बर्थ, प्लेस ओ बर्थ, टाइम ओ बर्थ पूरा कम्प्लीट चाहिए फिर ही कुंदली बन पाती है और कुछ मेरे दोस्त साथी हैं जिनके पास इतना पता है कि मेरा जनम 6 अगस्त को, 15 अगस्त को या 24 अगस्त को हुआ है उन्हें ये नहीं पता होता कि जनम उनका किस सन को हुआ या जनम का उनका समय ठीक ठीक का उसका ग्यात नहीं होता तो चिंता करने की कोई आउशकता नहीं है दोस्तों मेरा ये वीडियो विशेश रूप से आपके लिए ही है दोस्तों यहां दोस्तों यह वीडियो मेरा विशेश रूप से आपके लिए ही आपने बहुत ध्यान से मेरे इस वीडियो को सुनना और देखना है आपको इसमें मैं आपके आर्थिक स्थिति आपके स्वास्त के बारे में और आपके जीवन के बारे में महत पूर्ण जानकारी में होगी लेकिन मैं आपको इशाड़ा पूरा दूदूंगा कि आपका जीवन कैसे व्यतीत होना है और आपका स्वास्त और आपका आर्थिक स्थिति आपकी कैसी रहनी है और वीडियो के अंत में मैं आपको कुछ शुब रंगों की चचा करूंगा जिने यदि आपने इथान दिया तो आपके जीवन में बहुत ही खुशाली परसंता सफलता आसानी से आती है तो दोस्तों मैं चर्चा को शुरू करूं तो इसके पहले मैं ये कहना चाहूंगा दोस्तों कि यदि ये वीडियो देखने के पश्चात आपको लगे कि ये जीवन के आपके करीब ह और जो मैंने बताया वो आपको सही लगा तो फिर मेरा यतना कहना बनता है कि आप मेरे वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और मेरे चैनल को अधिक सधिक अपने दोस्तों तक भी शेयर करें ताकि वो भी इस जानकारी का अधिक सधिक लाव उठा सके यदी फिर मैं कहा रहा हूँ दोस्तों यदी मेरा ये वीडियो सुनने के बाद 6, 15, 24 अगस्त के मेरे दोस्तों को जो मैं बताऊंगा वो उनके अपने जीवन के समीप लगा तो फिर वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मैं इतना आश्वाशन देता हूँ कि भविस्ष में ऐसी ही महत्पुर्ण वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूँगा चर्चा को मैं आगे बढ़ाऊं दोस्तों आप सभी मेरे दोस्तों का जिनका जनम 6, 15 और 24 अगस्त को हुआ है जनम से ही सुभाब से ही आप बहुत ही सनही और प्रेमी सुभाब के मेरे दोस्त हैं जिन भी व्यक्तियों के संपरक में आते हैं आप उनसे बहुत सहान भूती और उदारता से उनसे मिलते हैं जी हाँ दोस्तों मेरी आचर्चा 6, 15 और 24 अगस्त के सभी दोस्तों के बारे में हो रही है 6, 15 और 24 अगस्त के मेरे सभी दोस्त आश्वा से अधिक अपने परिवार से सनेह रखते हैं उनसे प्यार करते हैं और परिवार में अपना उचा आदर्स काइम करते हैं 6, 15 और 24 अगस्त के मेरे सभी दोस्त सभी साथी बहुत सुन्दर सा ये गुन उनका जो उन्हें जीवन में बहुत ही खुबसूरती परदान करता है आपोजिट सेक्स के जितने भी लोग हैं वो उनकी और खुद आकरसित होते हैं क्योंकि इनका जो व्यक्तित्व है बहुत खुबसूरत होता है देखने में ये बहुत खुबसूरत होते हैं 6, 15 और 24 अगस्त के मेरे जितने भी दोस्त हैं उनके बारे में मैं चर्चा आज कर रहा हूं जहां भी कहीं जाते हैं ये मेरे दोस्त 6, 15 और 24 अगस्त के बहुत आसानी से धेर सारे मित्र बना लेते हैं जी हाँ दोस्तों सुभावी ऐसा होता है इनका बहुत आसानी से घुल मिल जाते हैं और बहुत आसानी से दोस्त जहां भी कहीं चले जाएं बना लेते हैं मेरे सभी साथी जिनका जनम 6, 15 और 24 अगस्त को हुआ है सामाजिक जीवन मित्रों के सत्कार के परती इनका बड़ा रुजान होता है दोस्तों को अगर दोस्त घर में आ गए अगर सज्जन घर में आ गए इनके तो उन्हें अच्छा से अच्छा खिलाना पिलाना ये इनकी इच्छा होती है और उनका सत्कार करना ये अपने सामर्थ से बढ़कर उनका सत्कार करते हैं ऐसे सुन्दर गुनके स्वामी मेरे 6, 15 और 24 अगस्त के सभी दोस्त अगर इनकी उमर्थ कुछ हो भी गई है तो भी लेकिन इनकी दिल्चस्पी यंग जनरेशन के साथ पनी रहती है इसलिए कभी अपने आपको ये बूढ़ा महसूस नहीं करते 6, 15 और 24 अगस्त के सभी मेरे दोस्त की बात में कर रहा हूं इनकी अगर उमर्थ हो जाती है तो भी ये यंग लोगों के साथ बैठना बहुत पसंद करते हैं और उनसे प्राए घिरे रहते हैं इसलिए कभी बुढ़ापा ये महसूस करते ही नहीं 6, 15 और 24 अगस्त के मेरे सभी साथी मेरे इन साथियों में आर्ट, फिल्म, राइटिंग, डांसिंग इनमें विशेष रूची होती है और अज़ी इन्होंने जीवन में इन छेत्रों में कदम रखा तो इन छेत्रों में इन्हें अपार, ख्याती और सफलता भी मिलती है 6, 15 और 24 अगस्त के मेरे सभी दोस्तों को सुभाब से बहुत उदार जैसा कि मैंने पहले ही कहा मित्रों दोस्तों के अपने दोस्तों को बिल्कुल नहीं देखते 6, 15 और 24 अगस्त के जितने मेरे दोस्त हैं यहां तक कि अपने मित्रों की बदनामी को टालने के लिए उनकी गलतियों को अपने उपर भी ले लेते हैं 6, 15 और 24 अगस्त के ऐसे होते हैं, मेरे दोस्त, बहुत सुन्दर शुभ योग मैं कहूंगा, बहुत किस्मत के भागशाली, लेकिन एक छोपी सी चेतावनी छोपी सी सला में दूगा, दोस्तों, अपने 6, 15 और 24 अगस्त के जितने भी मेरे दोस्त इस वीडियो को देख रहे है एक मेरी छोड़ी सी सला है दोस्तों, उदारता अच्छी चीज है, मित्रों और संबंधियों के साथ निभाना भी बहुत अच्छी चीज है, लेकिन कभी कभी दिखावे के चक्कर में आप पढ़कर बहुत ज़्यादा खर्च कर बैठते हैं, तो ये फिर अपने बच्चत क अगर आप इस तरीके से खर्च करते हैं, फिर आपके लिए कल को मुश्किल पैदाना हो जाए आर्थिक तोर पर, तो थोड़ा सा धन को खर्च करते वक्त, थोड़ी सी साफधानी जरूर रखें, बाकि मित्रों से मित्रतार इस्तेदारों से प्यार ये तो होना ही चाहिए, यही जीवन की खुबसूरती है और यही सब की खुबसूरती होनी भी चाहिए, बात करूं कि आपके एकनोमिकल कंडिशन कैसी रहती है, जो मर्जी आप पैवसाई कर लें, जिस भी काम को अपना लें, आर्ट को अपना लें, एक्टर बन जाएं, एक्टिस बन जाएं, छेत्र में से आपने धन कमा देना है। 6, 15 और 24 अगर्स्त को पैदा लिये हुए सभी दोस्तों के बारे में आज की मेरी ये चर्चा। चर्चा स्वास्त की मैं करूँगों। इस मामले में, स्वास्त के मामले में भी मैं कहूँगा कि आप भागशाली रहेंगे, उमीद में करता हूँ कि आप एक स्वास्त जीवन ही जीएंगे, थोड़ा सा जानवरों से खतरा रहता है, आप उस मामले में थोड़ा सा आप साबधानी रखें, उमर थोड़ी होने के बार आपको हाट की प्रावलिम होने की संभावना रहती है, तो थोड़ा इस तरफ ध्यान डखें, अपने खान पान का भी से शुरूप से, अब मैं चर्चा कर दूँ दोस्तों कि आप के लिए वो कौन से शुब रंग हैं, जिससे आप यदि अपने जीवन में अधिक से अधिक इस्तिमाल करते हैं वस्तों के रूप में, तो आपका जीवन बहुत सुंदर और खुशहाल और खुश्ट्मा और खुश्ट्मा बन जाएगा दोस्तों, रंग नोट कर लें दोस्तों, ब्लू रंग, येलो रंग, ब्राउन रंग, जी हाँ दोस्तों, ब्लू, येलो, ब्राउन और एक रंग और एड़ कर लें गोल्डन, इन रंगों के वस्त्रों को आपने जीवन में अधिक से अधिक इस्तिमाल करना है दोस्तों इससे आपका जीवन बहुत ही सुन्दर बना रहेगा और आपके जीवन में खुशहाली और सुन्दर ढंग से बनी रहेगी health और wealth wise भी आप बहुत strong बने रहेंगे अच्छा दोस्तों अच्छे करम करते रहें अपने पुन करमों के खाते को बढ़ाते रहें इसी शुब मंगल कामना के साथ मैं अजीत बिलता हूँ आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए वंदे मातर